दोस्तों, OlaElectric का सबसे बड़ा अपडेट 15 अगस्त को OlaElectric का Gen 3 ElectricScooter को लेकर हुआ था और अब Ola S1 Pro electric scooter Gen 3 platform पर आने वाली है, जो कि जेन 2 से कितना अलग है यही आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हो ओला का S1 Pro Gen 3 electric scooter के लिए तो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। लेकिन हाँ, उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसे और नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे ताकि आपको हमारे ऐसी वीडियोस मिले सबसे पहले। तो 15 अगस्त को ओला के तरफ से जो इवेंट हुआ था वहाँ पे ओला के तरफ से काफ़ी कुछ हमें देखने को मिला, जैसे Ola electric bike, Move OS 5, इसके अलावा ओला का न्यू भारत सेल और Ola S1 Pro Gen 3 electric scooter के बारे में भी इस इवेंट में बात हुआ। और अगर हम लोग बात करें Ola S1 Pro Gen 3 electric scooter की, जो कि जेन 3 आर्किटेक्चर पर बनने वाली है, तो अभी आपको इस स्कूटर में जो है ऑल न्यू बैटरी सेल देखने को मिलेगा। पहले जो ओला का बैटरी सेल बनाना शेप में आती थी उसको बदलकर अभी बॉक्सी शेप में कर दिया गया है। वहीं पे इसका जो मोटर रहेगा इसको अभी अलग से नहीं रखकर बैटरी के साथ ही जोड़ दिया जाएगा। साथ ही एमसीओ और बीसीओ और भी अदर कंपोनेंट्स को एक ही बोर्ड में फिट कर दिया जाएगा। और इससे क्या होगा कि वायरिंग जो है वो काफ़ी मिनिमम हो जाएगी। पहले जो है वायरिंग काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलती थी ओला के ElectricScooters के अंदर। और ये जो बड़ा बदलाव हुआ है इसका मेन रीज़न है कि अभी एक ही आर्किटेक्चर पर ओला कंपनी कई सारे अलग-अलग ElectricScooters को लॉन्च करने वाली है। जैसे कि फ्यूचर में स्पोर्ट्स और लॉन्ग सीट वाले ElectricScooters भी हमें OlaElectric की तरफ से देखने को मिल सकती है। और ये जो ElectricScooters है ओला S2 और ओला S3 के नाम से आ सकती है। और ये पूरा जो चेसी फ्रेम जो कि जेन 3 आर्किटेक्चर पर बेस्ड होगा, ये पूरा एल्यूमिनियम का बना होगा, तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें ये जो चेसी है देखने को मिलने वाली है। और अब इस बैटरी पैक में आपको न्यू सेल्स भी देखने को मिलेगी, जो कि ओला का सेल्फ मेड 4680 सेल होने वाली है, जो कि भारत सेल है। और इन न्यू सेल्स की वजह से बैटरी का जो वेट है वो भी कम हो जाएगा, बैटरी का जो एफिशिएंसी है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और इससे हो सकता है कि जेन 3 ElectricScooters में हमें और ज़्यादा रेंज देखने को मिले। इसके अलावा इसका जो मोटर रहेगा जो जेन 3 ElectricScooter में आने वाली है, इस मोटर में भी थोड़ा सा बदलाव किया जाएगा। जेन 3 मोटर जो है वो परमानेंट मैग्नेट मोटर के साथ आएगी, जिससे कि एमसीओ वायरिंग को मोटर के अंदर ही इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। और इससे क्या होगा कि मोटर की एफिशिएंसी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी पहले से। और जब ओला कंपनी ने अपना जेन 2 ElectricScooter को लॉन्च किया था तो उस टाइम जो है ये मोटर नहीं आई थी, उसके छः महीने बाद जो है ये मोटर हमें देखने को मिली थी ओला स्कूटर्स के अंदर, जो कि अभी का डेट में हो सकता है कि आना शुरू हो गया होगा। तो ओवरऑल ओला कंपनी जो काम कर रही है कि वायरिंग को मिनिमम करने का कोशिश कर रही है, क्योंकि जो मैक्सिमम प्रॉब्लम्स आती है वो वायर के कटने से ही आती है। और ओला का फर्स्ट जनरेशन स्कूटर्स में हमें वायरिंग का काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिली थी। और ओला का जेन 1 स्कूटर्स में 10 ECU का यूज़ किया जा रहा था, जबकि ओला जेन 2 में उसको घटा के 4 ECU तक कर दिया गया था। और अब जेन 3 ElectricScooter में इन सारे ECUs को जो है एक सिंगल बोर्ड पर फिट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे वायरिंग जो है काफ़ी ज़्यादा मिनिमम हमें देखने को मिलेगा। और इस बोर्ड में आपको BMS, MCO और अदर कंपोनेंट्स को जोड़ दिया जाएगा, वो भी वायरलेसली। और ये सब पॉसिबल हो रहा है ओला का अपना एआई सिस्टम ओला कृत्रिम की वजह से। जी हाँ, Ola Gen 3 ElectricScooter में आपको कृत्रिम चिप देखने को मिलेगा जो कि एक प्रोसेसर होगा और इसके मदद से जो है इस बोर्ड में लगा हुआ सारे कंपोनेंट्स एक दूसरे से वायरलेसली कम्युनिकेट कर पाएंगे। साथ ही आपको ओला का Gen 3 ElectricScooters में Move OS 5 भी देखने को मिलेगा, जिसमें कि ओला का खुद का मैप्स या फिर नेविगेशन सिस्टम हमें देखने को मिलेगा। साथ ही कई सारे एडिशनल Features आपको Ola Move OS 5 में देखने को मिल जाती है। वैसे Ola Move OS 5 के बारे में मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो यही था आने वाला Ola S1 Pro Gen 3 के बारे में सारे डिटेल्स। वैसे आपका क्या राय है इस स्कूटर के बारे में कमेंट पर ज़रूर बताइए, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाइए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.